हेलो एवरीवन, मेरा नाम इशान है, आज हम लोग 20 दिसंबर के करेंट अफेस स्टार्ट करते हैं, आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक्स पर बात करेंगे, टॉप लोग से सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा देखेगा, स्टार्ट करते हैं आज हम लोग कोश्चन से पहले एक इंपॉर्टन टॉपिक पर डिस्केशन कर लेते हैं, और जो टॉपिक है वो है फीफा वर्ल्ड कप 2022, इसको अर्जेंटीना ने जीत लिया है, अर्जेंटीना ने पेनाल्टी शूट आउट में फ्रांस को 4-2 से हरा कर 36 साल बात फीफा वि 2022 तक 2022 का जो विनेर है व अर्जेंटीना, इससे पहले था फ्रांस फिर था जर्मनी उससे पहले, इसी भी हम लोग डिस्केशन करेंगे, कि गुलडन बूर्ट किसको मिला, गुल्डन बॉल किसको मिला, ये कहाँ खेला गिया, यह हम लोग इसमीं डिस्केशं आज करेंगे, फिर हमनों कोशिन की तरफ आगे बढ़ेंगे अब बात करते हैं फीफा विशुकब 2022 की तो फीफा विशुकब 2022 का जो फाइनल मैच है वो खेला गया लुसेल स्टेडियम में यह कतर में और यह जो मैच है 18 दिसंबर को खेला गया जिसमें कि अर्जेंटीना ने फ्रांस को हरा है अब बात करते हैं पुरुषकार की तो गोल्डन बॉल पुरुषकार यह मिला है लियोनल मैसी को गोल्डन बुट अवार्ड यह मिला है कीलियन एमबापे को यंग प्लेयर दो टूर्नामेंट पुरुषकार यह मिला है एंजो फर्नांडेस को और गोल कीपर आप को अब बात करते हैं कतर की तो मैप के अंदर में आप कतर को देख सकते हो कतर मिडिलीस के अंदर में एक कंट्री है जिसका कैपिटल है दोवा अब हम लोग कोशन की तरफ आगे बढ़ते हैं आज का हमारा पहला कोशन है नेम दा पी 15 बी इस्टील गाइड़न मिसाइल डेस्टोयर विच वास रिसेंटली कमीशन इंटू इंडिन नेवी इन मॉंबई पी 15 बी इस्टील गाइड़न मिसाइल विद्वन शक का नाम बताई जिसे हाल ही में मॉंबई में भारती नवसेना में शामिल किया गया है तो इसका अंसर है ए आई एनस मॉर्मगाउ आई एनस मॉर्मगाउ प्रोजेक्ट 15 बी के तरहत विशाका पटनम श्रिणी के चार विद्वन्चकों में से दूसरा विद्वन्चक है पहला पी 15 बी यू पांच 17 सितंबर 2016 को किया गया था और इसका जो कमीशन है वह 18 दिसंबर 2022 को किया गया है यह जो शिप है इसके अंदर में एबिलेटी है कि यह न्यूक्लियर बायोलाजिकल और केमिकल वार्फेर के दौरान फाइट कर सकता है क्योंकि इसके अंदर में टोटल एटमॉस्फफरिक कंट्रोल सिस्टम है नेक्स कोशन दिखते है अगला कोशन है हो रिसेंटली इमर्जड एज़ चैंपियन्स अफ प्रो कबड़ी लीक सीजन 9 हाल ही में प्रो कबड़ी लीक सीजन 9 के चैंपियन की रू यह जो फाइनल मैच है सतर दिसंबर को खेला गया मुंबई के अंदर मुंबई के एन एस सी आई एस पीवी स्टीडियम के अंदर में और बात करें जैपुर पिंक पैंथर्स की तो इसके ओनर है अभी शेक बच्चन अब बात करते हैं एवार्ट्स की यह important नहीं हलाकी बट फिर भी हम पढ़ लेते हैं यहां पर वीवो परफेक्ट प्लेयर अफ़ फाइनल यह मिला है सुशील कुमार को पिंक पैंथर्स के ड्रीम 11 गेम चेंजर अफ़ फाइनल यह मिला है वी अजीद कुमार को पिंक पैंथर्स के और वीवो परफेक्ट मॉमेंट अफ़ फाइनल यह मिला है सुशील कुमार को पिंक पैंथर के और जितने भी एवार्ट्स दिए गये हैं इसके इंदर में जो प्राइज मनी है वह 50,000 की नेक्स कोशन दिखते हैं अगला कोशन है विज होकी टीम रिसेंटली वोन वोमेंस एफ फइएच नेशन्स कप 2022 फाइनल किस होकी टीम ने हाल ही में महिला एफ इएच नेशन्स कप 2022 कफ फाइनल जीता है तो इसका आंसर है D. इंडिया इसलिए important question बन जाता है और इंडिया ने final में Spain को हराया 1-0 से बात करें इस tournament की तो यह जो tournament है 11-17 संबर टक चला वेलेंसिया स्पेन के अंदर में और यह जो hockey team है इसकी जो captain है वह उनका नाम है सवीता पुनिया और जिन्होंने winning goal मारा उनका नाम है गुर्जीत कौर next question दिखते हैं अगला question है which Indian film has been nominated in the two categories at the golden globe awards to be held in January 2023 January 2023 में आयोजीत होने वाले golden globe awards में किस भारतिव film को दो शिरिणियों में नामंकित किया गया है तो इसका answer है बी आर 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 इसके जो director है वह एस एस राजा मॉली और hollywood foreign press association ने इस film को डो categories के अंदर में नॉमिनेट किया है जो पहली category है वह बेस्ट पिक्चर नॉन इंग्लिश लेंग्विज कैटिगरी जो दूसरी category है वह है best original song ना टू ना टू तो इस इन दो categories के इंदर में इस film को नॉमिनेट किया गया है golden blue awards जो की January 2023 में होने वाले नेक्स कोशन दिखते हैं अगला कोशन है which state forest department has launched वनी करन प्रोजेक्ट to restore natural vegetation किस राज्य के वन विभाग ने प्राक्रितिक वनस्पती को बहाल करने के लिए वनी करन परियोजना शुरू की है तो इसका अंसर है सी केरला और यह जो प्रोजेक्ट है यह basically a forestation प्रोजेक्ट है यह आक्रमक पौधो विशेश रूप से सिन्ना इस्पेक्टेविलीस कुछ जड़ से खतम करने के लिए एक वनी करन परियोजना है आज का हमारा लास्ट कोशन है पीएम मोधी पार्टिसिपेटेड इन प्रोग्राम कममरीटिंग श्री अर्बिंदोज डैस बर्थ एनवर्सरी पीएम मोधी ने श्री अर्बिंदो की कौन सी जैनती के उपलक्ष में एक कारेक्रम में भाग लिया और इसी कारेक्रम में प्रधान मंतरी नरीन मोधी जी ने एक कौईन और पोस्टल स्टेंप भी लांच किया था यह जो कोशिन है इसको हम लोगों ने डिटेल में पिछली वीडियो में गवर किया हुआ है जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा आपको उपर आई बटन में या वीडियो के एंड में आपको मिल जाएगा और जिन लोगों ने वो वीडियो देखा है तो इसका आंसर आप जरू कमेंट करें, यह कोशिन आप लोगों के लिए है, और प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए इन वीडियो को, मिलते हम लोग नेक्स वीडियो में, थैंक यू.